आज हम सॉल्व कर रहे हैं आंकिक प्रश्न 6.8 विभवमापी के एक प्रयोग, अर्थात एक विभवमापी है तो इस विभवमापी का एक प्राथमिक परिपथ बना लेते हैं। ईपी आंतरिक प्रतिरोध आर, धारा नियंत्रक आर एच और एक 10 मीटर लंबा विभवमापी का तार ए बी। इतनी सी बात क्लियर है आप लोगों के पास। प्रश्न देखो, एक प्रयोग में 1.25 वोल्ट विद्युत वाहक बल की एक सेल, इसमें प्रयोग किया और एक सेल जोड़ा। प्रथम सेल है ई वन और ई वन का मान कितना है बेटा आपके पास? 1.25 वोल्ट आपके पास है। और इस सेल की संतुलन लंबाई प्राप्त करने के लिए गैल्वेनोमीटर के साथ जोड़ा जाएगा और ये गैल्वेनोमीटर किससे जुड़ा होगा? जॉकी से। तो ये यहाँ की लगा दी इन लोगों ने। की लगाने के बाद इस प्रथम सेल ई वन के लिए संतुलन लंबाई कितनी प्राप्त हुई बेटा? एल वन, जिसका मान है 4.25 मीटर। इस विभवमापी की विभव प्रवणता कितनी मान ली बेटा हमने? एक्स। तो आपने पहले ही पढ़ा है विद्युत वाहक बल का मान कैसे ज्ञात करते हैं। विद्युत वाहक बल होता है विभव प्रवणता प्रवणता गुणा संतुलन लंबाई। तो प्रथम सेल का विद्युत वाहक बल कितना? ई वन, वो होगा विभव प्रवणता कितनी मानी गई है? एक्स गुणा संतुलन लंबाई कितनी आई? एल वन। तो ई वन का मान तो प्राप्त हो गया। अब दूसरा भाग, एक अन्य सेल के लिए इसके साथ एक और सेल जोड़ा गया है, कौन सा? ई टू आपके पास है। संतुलन लंबाई, इस ई टू को जब हम गैल्वेनोमीटर से जोड़ते हैं तो इस ई टू की संतुलन लंबाई प्रश्नानुसार एक अन्य सेल कौन है? ई टू, जो हमें ज्ञात करना है, और इसकी संतुलन लंबाई कितनी प्राप्त होती है? 6.80 मीटर। तो दूसरे सेल का विद्युत वाहक बल ज्ञात करें। तो बताओ ई टू का मान क्या होगा? ई टू भी विद्युत वाहक बल है और विद्युत वाहक बल क्या होता है? विभव प्रवणता गुणा संतुलन लंबाई। विभव प्रवणता कितनी रहेगी? एक्स, संतुलन लंबाई कितनी? एल टू, समीकरण नंबर दो। ऐसा करिए, समीकरण दो में भाग दे दो किसका? एक का। तो ई टू बट्टे में ई वन बराबर एक्स एल टू बट्टे में X L one, X से एक्स कट गया। तो बताएं मुझे ई टू का मान कितना होगा? वर्ज गुणा करोगे ई वन एल टू बट्टा एल वन। ई वन का मान कितना दे रखा है आपके पास? एक पॉइंट पच्चीस गुणा एल टू का मान कितना है? छः पॉइंट अस्सी बट्टा एल वन का मान कितना है? चार पॉइंट पच्चीस।
अब काटिए इसको, इस पॉइंट से ये पॉइंट तो कट गया, इसका पॉइंट हटाओगे कितना आएगा सौ, जीरो से जीरो कट गया। पच्चीस से काटो, पच्चीस पंजे एक सौ पच्चीस, पच्चीस से काटे पच्चीस से कम पच्चीस, बयालीस में पच्चीस कटाए सत्रह, सत्रह और पाँच कितना हो जाएगा एक सौ पचहत्तर। तो एक सौ पचहत्तर में पच्चीस का भाग दो कितनी बार, सत्रह बार, ये सत्रह हो गया। अब सत्रह एकम सत्रह और सत्रह चौक अड़सठ, पाँच चौक बीस बट्टा दस, जीरो से जीरो कट गया, कितना बचा बेटा दो वोल्ट। ये हमारा क्या है आंसर। स्क्रीनशॉट ले लें।